ये देखो अंजलि, मैंने तुम्हारे लिए ये पिंक वन पीस और ये ब्रेसलेट लाए हैं, जो तुम्हें बहुत पसंद थे, कॉलेज टाइम से ही। करीना ने फ़िल्म में पहने थे, वैसे ही है, सेम टू सेम। नैतिक, तुम समझते क्यों नहीं एक बार में? मुझे ना तुम चाहिए, ना ही तुमसे कुछ भी चाहिए। प्लीज़ मेरा पालतू कुत्ता बनना छोड़ दो यार। लेकिन अंजलि, और ये लो, ये तकिया और ये तुम्हारा कंबल। तुम मेरे साथ इस बेड पर मत सोना। तुम नीचे फर्श पर या फिर उस सोफे पर सो जाओ, लेकिन मेरे साथ मत सोना। इस बेड पर सिर्फ़ मैं ही सोऊँगी। ठीक है अंजलि। नैतिक और अंजलि दोनों रिश्ते से तो पति पत्नी होते हैं, लेकिन उनके बीच जो रिश्ता होता है, वो पति पत्नी जैसा जरा भी नहीं होता। दोनों एक ही कॉलेज में पढ़े लिखे होते हैं और नैतिक अंजलि को कॉलेज के टाइम से ही प्यार करता है, लेकिन अंजलि के माता पिता भूषण और कल्याणी को पता चलता है कि अंजलि एक गुंडे से प्यार करती है। तभी, लेकिन मम्मा पापा, इंदर एक बहुत ही अच्छा लड़का है। हाँ वो जॉबलेस ज़रूर है, लेकिन वो मुझे रानी की तरह रखेगा और उसका दिल इस दुनिया से भी बड़ा है। ट्रस्ट मी पापा। अरे, तेरे ट्रस्ट की ऐसी की तैसी। अगर तुझे हमने अभी नहीं रोका ना तो ट्रस्ट नहीं, तू तरसते रह जाएगी और उस गुंडे मवाली से शादी करके खूब पछताएगी। कल्याणी बिल्कुल सही कह रही है अंजलि बेटा। तुम्हें लगता है कि वो गुंडा नहीं है, लेकिन वो एक बहुत बड़ा 420 है और ये बात तुम्हें माननी ही होगी। और इसीलिए हमने फैसला किया है कि तेरी शादी नैतिक से ही होगी। अरे, उसके माता पिता भानु भाई साहब और कावेरी बहन कितने अच्छे लोग हैं वो। अंजलि को हमेशा यही लगता है कि उसका बॉयफ्रेंड इंदर एक अच्छा इंसान है, जबकि वो एक गुंडा होता है। और कल्याणी और भूषण उसकी शादी नैतिक से ही करते हैं और अंजलि को ना चाहते हुए भी अब नैतिक के साथ रहना पड़ता है। पता नहीं ये कहाँ फंस गई हूँ मैं। मुझे इस नैतिक की फालतू आशिकी से तो बहुत इरिटेशन होती है। काश मेरा बेबी सोना, मेरा इंदर ये सब मेरे लिए करता। उसे फोन लगाती हूँ। फिर अंजलि इंदर को फोन कॉल लगाती है। हेलो बाबू, मेरा बेबी अपनी बेबी डॉल को भूलकर कहाँ मुंह मार रहा है? हम्म, बोलो बोलो। अरे अंजलि मेरी जान, अपन एक बहुत ही जरूरी काम करने के लिए आएला है। अपन तेरे को कुछ ही घंटों में फोन घुमाता है। और हाँ, तू अपन की जान है और अपन दोनों जल्द ही साथ होंगे। I hope so बाबू। चलो तुम अपना काम निपटा लो, फिर हम दोनों बात करेंगे। ओके मेरी जान, टेक केयर जाने मन, बाय। अंजलि के ससुराल में उसकी सास कावेरी, ससुर भानु और विधवा जेठानी रिधिमा होते हैं। रिधिमा अंजलि से सारे कामों में आगे होती है। नैतिक अंजलि के लिए सब कुछ करता है, लेकिन अंजलि उसकी कभी कदर ही नहीं करती। अरे ओ कुल्टा कलमुई करमजली, तनिक इस जन्म में ही चाय मिलेगी या अगले जन्म में? क्यों रे झिलमिल? अरे मालकिन, आप बिना नुस्ता चिल्लाती रहती हो। ये लो और ठूसो ये नाश्ता आपकी गर्मा गर्म चाय के साथ। ये है झिलमिल, इस घर की नौकरानी। काम से तो है नौकरानी, लेकिन दिमाग और जुबान की है ये बड़ी ही सयानी। किसे कहा क्या ताना देना है, इसमें तो मानो इसने पीएचडी ही कर ली हो। <laughs> अरे अंजलि बहू, आ बैठ मेरे पास। लेकिन माँ जी, वो जेठानी जी अंदर अकेली ही जूस बना रही है। अरे जूस ही तो बना रही है, थोड़ी हाथों से सिलबटे पर मसाले पीस रही है। तू चिंता मत कर, तू मुझसे गप्पे शप्पे मार। वाह वाह मालकिन, बड़ी ही चाप्टर हो आप तो। देख रही हो ना रिद्धिमा दीदी, अंजलि दीदी के आते ही आपकी वैल्यू कम हो गई है। हाय, मुझे तो दुनिया भर की दया आ रही है आप पर। बेचारी मेरी रिद्धिमा दीदी। झिलमिल, माँ जी हम दोनों से बराबरी वाला प्यार करती है, इसीलिए तुम्हारे आग में घी डालने से आग नहीं लगने वाली, समझ गई? हाँ, आई बड़ी। रिधिमा और सास कावेरी अंजलि संग बहुत अच्छे से पेश आते हैं, लेकिन अंजलि उन्हें भी इतना भाव नहीं देती। अंजलि बहू, ये लो, ये खानदानी कंगन है और ये कुछ शगुन की तोहफे है मेरी तरफ से। ये लो अंजलि, तुम्हारे लिए मैंने फाफड़ा और जलेबी बनाए हैं। तुम्हारी माँ बता रही थी कि तुम्हें फाफड़ा और जलेबी बहुत पसंद है। और हाँ, मेरे पास भी कुछ गहने हैं, तुम वो भी रख लो। अब गहनों का क्या फायदा जब मेरा सुहाग ही नहीं रहा। तभी अंजलि का फोन बजता है। अच्छा ठीक है, मैं आप दोनों से बाद में बात करती हूँ, मुझे एक वीडियो कॉल आ रहा है। अरे लेकिन अंजलि बहू। अंजलि रुको तो। उनकी बात सुने बगैर अंजलि वहां से चली जाती है और बाहर आकर इंदर से वीडियो कॉल पर बात करती है। बेबी, अब अपन दोनों को एक होने का टाइम आ गया है। आज रात को तू वहां से निकल जाना और मेरे अड्डे पे आ जाना, फिर अपन दोनों शादी कर लेंगे जानू, ठीक है ना? अरे वाह, ये तो बड़ी खुशी की बात है। ठीक है इंदर, आज रात को मैं तैयार रहूंगी। I love you Babu. Love you too sweetheart. Anjali अब तय करती है कि वो घर छोड़कर चली जाएगी और उसके लिए वो चिट्ठी लिखकर भाग जाती है। अंजलि के चले जाने के थोड़ी देर बाद ही घर वाले उस चिट्ठी को देखते हैं और घबरा जाते हैं। ये क्या, अंजलि, अंजलि कहाँ चली गई? अरे नैतिक भैया, आप क्या इतने अंधे हो गए हो या आपके आंखों में पेट्रोल चला गया है? देखो ना, आपकी धर्मपत्नी ने इस चिट्ठी में साफ-साफ लिखा है कि उसे किसी और से प्यार है और वो उसके पास जा रही है। ये अंजलि ने अच्छा नहीं किया। इतनी रात गए, पता नहीं वो कहाँ होगी।
बस बस भैया, यहीं पे रोक दो। फाइनली अब मैं मेरे बाबू सोना के पास आ ही गई। अब हम दोनों हमेशा हमेशा के लिए एक हो जाएंगे। मैं आ रही हूँ बाबू। अंजलि बड़ी ही उत्सुक होकर कैब से उतरती है और वो इंदर के अड्डे पर आती है, जहां पर उसे उसके दोस्त रोते हुए दिखाई देते हैं। अल्लाह, भाभी आप इधर? हाँ हाँ जग्गा, अब तुम लोग शादी की तैयारियां करना शुरू कर दो, क्योंकि अब मैं और तुम्हारा दोस्त इंदर एक होने वाले हैं। हम दोनों शादी करने वाले हैं। ऐसा नहीं होगा भाभी, क्योंकि अभी अभी ही पुलिस इंदर भाई को गिरफ्तार करके ले गई है, और वो भी उम्र कैद की सजा के चलते। उन्होंने एक बहुत बड़ा क्राइम किया है, इसीलिए। हाँ भाभी, पुलिस ने तो हमारे भी गाल और बम सुझा दिए हैं। ओ नो, ऐसा नहीं हो सकता। मेरा मेरा इंदर नहीं, इसका मतलब सच में वो फ्रॉड था। वो तो कहता था कि वो काम धाम करता है। नहीं, अब वो जा चुका है, तो आपसे क्या छुपाना भाभी। सच यही है कि आप जिससे प्यार करती थी वो एक बहुत बड़ा गुंडा था और उसने ना जाने कितने लोगों की जान ली है। अभी भी मर्डर के इल्जाम में ही उसे पुलिस गिरफ्तार करके ले गई है। क्या? इसका मतलब माँ और पापा सच कह रहे थे और मुझे लगता रहा कि वो लोग गलत बोल रहे हैं। अंजलि जब इंदर का सच उसके ही दोस्तों की जुबानी सुनती है, तब उसके पैरों तले जमीन खिसक जाती है। वो मायके चली जाती है और तभी उसकी माँ कल्याणी दरवाजा खोलती है। क्यों रे नासपीटी, हम तो फारसी भाषा में ही कह रहे थे ना, तब तो तेरे कानपुर में हड़ताल थी, तब तूने हमारी नहीं सुनी। अब तो तुम्हारी तुम्हारे ससुराल में ही बदनामी हो गई। तुम्हारे ससुराल में से भी फोन आया था कि तुम वो घर छोड़कर आई हो, लेकिन तुम यहाँ नहीं रह सकती, हम तुम्हें यहाँ नहीं रहने देंगे। ऐसा मत कीजिए माँ पापा, इस भरी बरसात में मैं किधर जाऊंगी? अरे मैं तो कहती हूँ कि बाढ़ आए और तू डूब जाए उसमें, कहीं खो जाए। तूने अच्छी खासी घर गृहस्थी को ठुकराया है ना, अब तुझे उसकी सजा तो भुगतनी ही होगी। दरवाजा बंद कर लीजिए भूषण जी। हमें माफ कर दो बेटा और जाओ यहाँ से। लेकिन पापा, माँ। भूषण जी दरवाजा बंद कर लेते हैं और अंजलि अब वहां से एक पार्क में जाकर बैठती है। उस रात बहुत जोरों से बारिश होती है, इसीलिए वो एक शेड में जाती है। अब मैं क्या करूं, मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। सर फोड़ू या रोती जाऊं? मैंने अपने ही पैर पर खुद कुल्हाड़ी मारी है। इतने अच्छे, इतने प्यार करने वाले पति को मैंने इग्नोर किया। इतने अच्छे ससुराल वाले, इतनी अच्छी सास, जेठानी और ससुर, सब मेरी ही गलती है। अब तक तो सबने वो चिट्ठी पढ़ भी ली होगी और अब कोई मुझे वहां खड़ा भी नहीं करेगा। मैं क्या करूं? ओ गॉड। अंजलि अब उसी शेड में रहने लगती है और वो दो से तीन दिन तक अपने लिए कोई ना कोई काम ढूंढती है, लेकिन उसे कहीं कोई काम नहीं मिलता, जिस कारण वो काफी हताश हो जाती है। ना चाहते हुए भी उसे अब अपने ससुराल में वापस जाने के अलावा कोई विकल्प ही नहीं था। वो हिम्मत जुटाते हुए पूरे एक हफ्ते बाद अपने ससुराल में जाती है। तभी वो वहां दरवाजे से कुछ ऐसा देखती है जिसे देखकर उसके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। वो देखती है कि अब उसकी विधवा जेठानी रिधिमा उसके पति नैतिक की बीवी बन गई है। माँ जी, नैतिक जी, ये लीजिए आप दोनों के फेवरेट आलू के परोठे, वो भी एक्स्ट्रा मक्खन मार के। और पापा जी, ये आपकी ठंडी ठंडी दही। पापा जी, आज ये लास्ट टाइम दही मिलेगी आपको, क्योंकि अब मानसून सीजन शुरू हो चुका है। खामखा सर्दी जुकाम को नियोता मत दीजिए। ओड़ी बाबा, अरे सर्दी जुकाम नहीं, यहाँ तो कोई और ही आ गया है रिधिमा दीदी।
ये देखो, नैतिक भैया की बीवी, मेरा मतलब पहली बीवी आई है, फिर से अपना मुंह उठाकर। सभी अंजलि को दरवाजे पर देखकर हैरान रह जाते हैं। कावेरी गुस्से से कहती है, अब क्यों आई है तू यहाँ पर? अपनी ये मनहूस शक्ल लेकर निकल जाओ यहाँ से। क्यों, कहाँ गया तुम्हारा वो आशिक जिसके साथ आशिकी थ्री मनाने गई थी तुम? कावेरी, अच्छे से बात करो ना। मालिक, कैसे अच्छे से बात करेगी मालकिन? अरे अब अंजलि दीदी ने कांड ही ऐसा किया है तो उन्हें शाबाशी नहीं, बुरे भले ताने देकर ही बात करना चाहिए। बेल डन मालकिन, बेल डन। मुझे माफ कर दीजिए, मैंने बहुत गलत किया है, मैं वो मानती हूँ, लेकिन मैं नहीं जानती कि ये सब कैसे हो गया। नैतिक, नैतिक I am sorry. और ये क्या है जेठानी जी, आप आपने ये सुहागन जैसी साड़ी क्यों पहनी है? और आप नैतिक को देवर जी की जगह नैतिक जी क्यों बुला रही है? अरे नॉनसेंस अंजलि दीदी, इतनी कैसे मंद बुद्धि हो सकती हो आप? खरच। अरे आपके जाने के बाद अभी नैतिक भैया और रिधिमा दीदी दोनों देवर भाभी से साजन सजनी बन गए हैं। नैनों में सपना, सपनों में सजनी। <laughs> झिलमिल, बस अंजलि, अब नैतिक जी तुम्हारे नहीं मेरे पति हैं। क्यों नैतिक जी? हाँ रिधिमा। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। चाहे आप दोनों ने शादी भी कर ली हो, लेकिन अभी भी कानूनी तौर से मैं ही आपकी बीवी हूँ। ठीक है, तो फिर कानूनी तरीके से हम अलग हो जाते हैं। मैं आज ही वकील को बुलाता हूँ और डिवोर्स पेपर्स बनवाता हूँ। अब तुम निकलो यहाँ से। नहीं नैतिक, प्लीज मुझे मत निकालो। मैं मैं कहाँ जाऊंगी? मुझे तो माँ पापा ने भी घर से निकाल दिया। कह रहे थे कि मैंने बहुत बड़ी गलती की है। ठीक है अंजलि, अगर तुम्हें इस घर में रहना है तो तुम रहो, लेकिन सिर्फ तब तक जब तक तुम्हारा और नैतिक का तलाक नहीं हो जाता। लेकिन आपको क्यों इस धोखेबाज पर इतनी दया आ रही है?
अब हमारे नैतिक की दुल्हन ये रिधिमा है। कावेरी, तुम शांत रहो, कुछ मत बोलो। और वैसे भी अंजलि इस बरसात के मौसम में कहाँ जाएगी? अगले दो हफ़्ते तक रेड अलर्ट बताया है। अंजलि बेटी, तुम रह सकती हो यहाँ पर। थैंक यू सो मच पापा जी। ओफो, इस पानी के जग में तो पानी ही नहीं है। ऊपर से इस कमरे में गर्मी भी बहुत हो रही है। मेरा और नैतिक का कमरा ही अच्छा था। अंजलि अब गेस्ट रूम में रहने लगती है। वो पानी का जग लेकर रात के दो बजे कमरे के बाहर निकलती है और तभी उसे नैतिक के कमरे से रिधिमा और नैतिक की हंसने की आवाज़ आती है। <laughs> नैतिक जी, क्या आप भी? <laughs> अरे रिधिमा, शर्माओ मत। अब मैं तुम्हारा पति बन चुका हूँ तो मुझसे कैसी शर्म? रिधिमा और नैतिक की आवाज़ सुनकर अंजलि को बहुत जलन होती है। क्या से क्या हो गया? मेरी जेठानी ही सौतन बन चुकी है। इंदर का सच सुनकर एक पल में ही मेरा प्यार उस पर से उठ गया। लेकिन लेकिन मुझे जेठानी जी और नैतिक की नज़दीकियों से इतना फ़र्क क्यों पड़ रहा है? मुझे क्यों इतनी जलन महसूस हो रही है? एक दिन जब नैतिक बीमार पड़ जाता है, तभी उसे हॉस्पिटल ले जाया जाता है। बस वायरल फीवर है, चिंता की कोई बात नहीं। ये कुछ दवाइयाँ हैं, इन्हें ले लीजिए। पेशेंट की बीवी कौन है? इन कागज़ पर साइन करो। मैं हूँ पेशेंट की बीवी, रिधिमा। अंजलि कुछ बोल पाती, उसके पहले ही रिधिमा बोल देती है और वो उन हॉस्पिटल के पेपर्स पर साइन करती है। अपना हक अब जेठानी के पास जा चुका है। ये देखकर अंजलि को बहुत बुरा लगता है। जब जब मेरे पत्नी होने का हक ये रिधिमा छीनती है, तब तब मुझे ऐसा लगता है तो मानो मेरी साँसें ही मुझसे छीनी जा रही है। फिर वो लोग घर आ जाते हैं। जेठानी जी, मैं कब से आपका नाटक देख रही हूँ। शायद जवानी में आपको बुढ़ापा आ गया है, आपकी याददाश्त कमज़ोर पड़ रही है।
आप ये भूल रही है कि लीगली अब भी मैं ही नैतिक की वाइफ हूँ। तो आपने हॉस्पिटल में पेपर्स पर साइन क्यों किया? अरे काय की बीवी, अगर तुझे बीवी होने की इतनी ही पड़ी होती तो तू अपने पति को छोड़कर कभी नहीं जाती, समझी ना? लेकिन माँ जी, नैतिक मेरा पति है। मैं मानती हूँ कि मुझसे गलती हुई है, लेकिन मुझे उसका पछतावा भी है। अब पछताए होत क्या, जब चिड़िया चुग गई खेत। <laughs> झिलमिल, तुम्हें सबकी बातों में अपने सड़े हुए दो कौड़ी के डायलॉग बोलना जरूरी है क्या? सच ही तो कह रही है झिलमिल, अब मेरी बीवी रिधिमा है और इसने हॉस्पिटल के पेपर्स पर साइन करके कोई गुनाह नहीं किया है और शायद याददाश्त तुम्हारी कमज़ोर हो रही है। तुम ये भूल रही हो कि हम दोनों डिवोर्सी हैं और छः महीने बाद तुम यहाँ से जाओगी ही जाओगी, लेकिन साथ ही मेरी ज़िंदगी से भी तुम्हारा वजूद मिट जाएगा। बाबा रे बाबा, छः महीनों में आपका बंदोबस्त कर लो अंजलि दीदी, वरना आपके तो लेने के देने पड़ जाएंगे और साथ ही में खाने के भी लाले पड़ जाएंगे। <laughs> घर वालों की बातें सुनकर अंजलि के मन को बहुत ठेस पहुंचती है और वो रात को अपने कमरे में बैठकर अपनी और नैतिक की शादी की फोटो देखकर बहुत रोने लगती है। मेरे एक गलती के कारण सब मुझसे दूर हो गए। मेरे माँ पापा, मेरे ससुराल वाले भी, ना मैं घर की रही ना घाट की। मेरा पति भी मेरी जेठानी ने मुझसे छीन लिया। आज नैतिक के मुंह से वो कड़वे बोल सुनकर मेरे दिल को बहुत ठेस पहुंची है। मुझे नैतिक की ये रुसवाई, ये नाराज़गी अब खलने लगी है। शायद मुझे अपने पति से, अपने नैतिक से प्यार होने लगा है, लेकिन ये कमबख्त प्यार भी ऐसे वक्त पर हुआ है जब नैतिक और मैं एक छत के नीचे होकर भी कोसों दूर है। अंजलि फूट फूट कर रोती है, लेकिन अब वो कुछ नहीं कर सकती थी क्योंकि उसने अपने हाथों से ही अपने हक को ठुकराया था। अब जब उसे अपने प्यार का एहसास हो चुका था, तब भी वो अपने दिल के जज्बातों को नैतिक को बयां नहीं कर पा रही थी। अगले दिन जब रिधिमा नैतिक का फेवरेट शाही पनीर बना रही थी, तभी अंजलि भी उसके फेवरेट रसगुल्ले बनाती है। ये लो नैतिक, ये रसगुल्ले मैंने बनाए हैं, इन्हें टेस्ट करके देखो। मत खाइए नैतिक भैया, पता चला इन रसगुल्लों को खाकर आपको 24 घंटों में चौबीसों बार बाथरूम के चक्कर काटने पड़ गए। <laughs> अंजलि, मेरी बीवी रिधिमा ने मेरे लिए मेरे पसंदीदा शाही पनीर बनाया है और मुझे रसगुल्ले भी रिधिमा के हाथों के बनाए हुए ही पसंद है, सो मैं इन्हें नहीं खा सकता। अरे बर्फ की सिली बनकर क्या घूर रही है मेरे बेटे को, चुपचाप ये तेरे रसगुल्ले ले जा और खुद ही ठूस ले। फिर अंजलि अपने हाथों से बनाए हुए रसगुल्ले रसोई में रख देती है। वो काफ़ी प्रयास करने के बाद भी नैतिक उससे ठीक से बात भी नहीं करता। एक दिन जब नैतिक और रिधिमा दोनों घूमने जा रहे होते हैं, तभी उन्हें देखकर अंजलि को बहुत गुस्सा आता है। एंजॉय करके ही आना रिधिमा दीदी और नैतिक भैया, और हाँ, अपने वैकेशन ट्रिप पर जाकर वो ज़रूर करना जिससे खुशखबर सुन मिले। क्यों अंजलि दीदी, सही कह रही हूँ ना मैं? <laughs> ये झिलमिल की बच्ची बस मेरे जले पर नमक छिड़कती रहती है। एक दिन इसे ऐसा मज़ा चखाऊंगी कि इसे अपनी नानी दादी और परदादी सब याद आ जाएगी। हम्म, ऐसे ही महीने गुजरते हैं और पाँच महीनों के बाद घर पर लॉयर आता है और कहता है, ये डेट्स का लेटर है, इस महीने के अंतिम हफ्ते में आप दोनों का तलाक हो जाएगा। वाह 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 बैरिस्टर बाबू, सवेरे सवेरे तुमने तो एकदम अच्छी खबर दे दी, मज़ा ही आ गया। अरे ओ झिलमिलिया, वो मावे की बर्फी तो ला, बला तो टलने वाली है। ये लो मालकिन, एक नहीं दस लो। वो क्या है ना, बला को अच्छे से टालो, ठीक है? वो क्या है ना, इस बला ने सबका गला घोट के रखा है, वो भी छः महीने तक। पर अफसोस, अब बेचारी कुछ भी नहीं कर सकती। वक्त तो हाथ से रेत की तरह फिसलता जा रहा है। अब मैं क्या करूँगी? अब मेरे पास सिर्फ कुछ ही दिन बचे हैं। मुझे कुछ भी करके मेरा और नैतिक का तलाक होने से रोकना होगा। वाह वाह वाह, क्या ढिंचक और धमाकेदार शादी का लहंगा है आपका रिधिमा दीदी। मैं तो आपकी और नैतिक भैया की शादी के लिए एकदम फुल टू फुल एक्साइटेड हूँ। <laughs> क्यों अंजलि दीदी, आप भी हो ना? अंजलि झिलमिल की जबान से रिधिमा और नैतिक के शादी की बात सुनकर हैरान रह जाती है। क्या कहा? श- शादी? वो भी जेठानी जी और नैतिक की? हाँ अंजलि, वो दरअसल। अरे आप चुप रहिए, बोरिंग कहीं के। अरे ये विस्फोटक खबर तो मैं देती हूँ इस कलमुही कलंकिनी को। तो सुन, जब तू नैतिक को छोड़कर चली गई थी तभी हमने रिधिमा और नैतिक की शादी सिर्फ घर की घर में ही कराई थी, लेकिन अब तेरे और नैतिक के तलाक की खुशी में हम उन दोनों की शादी एक और बार सबके सामने कराने वाले हैं। अभी आएगा मज़ा। <laughs> नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता भाई? अरे जब नैतिक जी और मैं एक दूसरे से बेइंतहा प्यार करते हैं तो हम दोनों पूरी दुनिया के सामने पति पत्नी भी कहलाने जाने चाहिए ना, क्यों है ना? अंजलि अब बहुत घबरा जाती है। वो इतनी परेशान होती है कि चलते चलते उसका पैर फिसल जाता है और वो अपने कमरे में गिर जाती है। आ उई माँ। तभी उसके सामने उसकी ही परछाई उसकी हमशक्ल बनके उसे समझाने आती है। क्यों अब क्यों तकलीफ हो रही है तुझे? अब तेरे हाथ से सब कुछ जा चुका है अंजलि। अब तेरी भलाई इसी में है कि तू नैतिक को तलाक दे और अपना रास्ता देख ले। पहले तुझे बहुत इंदर का प्रेम रोग लग गया था और अब नैतिक का। तूने खुद ने ही अपनी जिंदगी खराब कर ली है अंजलि। इतना सब कहकर वो हमशक्ल वहां से गायब हो जाती है और अंजलि खूब रोने लगती है। <laughs> लगता है मुझे अपना सामान पैक कर देना चाहिए, क्योंकि अब मैं अब मैं हार चुकी हूँ। कुछ नहीं रहा मेरे बस में। उस वक्त मैंने अपने प्यार की कदर नहीं की, और आज वो प्यार मेरी कदर नहीं कर रहा। दिन बीतते जाते हैं और कुछ ही दिनों बाद अंजलि और नैतिक के तलाक का दिन आता है। अंजलि जी, कोई सेटलमेंट या कोई मेंटेनेंस? नहीं सर। ठीक है, यहाँ साइन कीजिए आप दोनों। कांपते हुए हाथों से अंजलि उन डिवोर्स पेपर्स पर साइन करती है। नैतिक भी उन पेपर्स पर साइन कर देता है। Divorce granted. इस तरह आखिरकार दोनों का तलाक हो जाता है और उसके अगले दिन ही अंजलि अपना सूटकेस उठाकर घर के बाहर जा रही होती है। तभी उसे रिधिमा और कावेरी रोक लेते हैं। रुक जा बिल्लो रानी। क्यों, क्या हुआ माँ जी? अब जब तूने इतने महीनों से हम सबके नाक में दम कर रखा था तो हम क्या तुझे इतनी आसानी से जाने देंगे? चल तू अभी रुक, और तू रिधिमा और नैतिक की शादी के बाद ही जाना यहाँ से, समझी? लेकिन माँ जी। ये लो अंजलि, ये खूबसूरत सा लहंगा। अरे अब जब तुम मेरी बहन जैसी हो तो तुम्हें भी तो सजना संवरना पड़ेगा। आज शाम को आ जाना वेडिंग वेन्यू पर, ठीक है? ये लो लहंगा और गहने। रिधिमा अंजलि को लहंगा और गहने देकर चली जाती है और अब अंजलि को ना चाहते हुए भी शादी में जाने के लिए तैयार होना ही पड़ता है। वो अपने आप को आईने में देखती है और भावुक होकर कहती है, कोई बात नहीं अंजलि, सब लोग अपने ब्रेकअप को, अपने डिवोर्स को, दुख के साथ अपने रिश्तों को ख़त्म करते हैं, लेकिन मैं खुशी के साथ अपने नैतिक को विदा करूंगी, क्योंकि मैं नैतिक से सच्चा वाला प्यार करती हूँ और जिस चीज़ में उसकी खुशी है उसी में मेरी खुशी है। शाम को मंडप में जब पंडित जी बैठते हैं तभी, अरे अंजलि बिटिया, तुम वहाँ काहे खड़ी हो? अरे यहाँ आओ, क्योंकि इस बार की वधू तो तुम ही हो। क्या? सभी अंजलि की तरफ देखते हुए मुस्कुराते हैं। हाँ अंजलि, जाओ अपने होने वाले दूल्हे अपने पति के पास जाओ, शादी का मुहूर्त निकला जा रहा है। लेकिन रिधिमा दीदी, आप और नैतिक की शादी, आप दोनों शादी करने वाले थे ना, तो फिर? अरे हमारी भोली अंजलि दीदी, वो सब एक नाटक था। हाँ अंजलि,
और तुम्हारा तलाक भी झूठा था, क्योंकि वो जज भी नकली जज था। <laughs> अंजलि, उस रात जब तुम घर छोड़कर चली गई, तब मैं तुम्हें ढूंढते ढूंढते तुम्हारे मायके के रास्ते आ गया था, लेकिन तभी मैंने तुम्हें तुम्हारे घर के पास एक पार्क में रोते हुए देखा और जो जो तुमने कहा उससे मुझे यही एहसास हो गया कि तुम एक और मौका चाहती हो एक अच्छी बीवी बनने का, और इसीलिए हमने ये नाटक रचाया ताकि तुम्हें अपनी गलती का एहसास हो। लेकिन मेरे लिए ये नाटक सोने पे सुहागा हो गया, क्योंकि इसमें तुम्हें मुझसे प्यार भी हो गया। अब हम दोनों के बीच कुछ गिले शिकवे नहीं हैं। तुम्हें अपनी सारी गलतियों का एहसास हो गया है और यही मेरे लिए और हम सब के लिए काफ़ी है। Naitik, I love you. I love you too Anjali. I am sorry Anjali, मेरी वजह से तुम्हें बहुत दुख हुआ है, क्योंकि मैं नाटक में ही सही लेकिन तुम्हारी सौतन जो बनी थी।
लेकिन अगर आप मेरी सौतन नहीं बनती तो मुझे अपनी गलतियों का और नैतिक के प्रति अपने प्यार का एहसास कभी नहीं होता। Thank you so much जेठानी जी।
चलो जल्दी से सात फेरे ले लो, कहीं शादी का मुहूर्त ना निकल जाए।
तभी अचानक से वहाँ पर कोई आता है जो शादी रोकने के लिए जोर से चिल्लाता है,
रुको।
अरे देवा, अब कौन आ गया?
हम हैं लड़की वाले, लड़की के माता पिता। माँ, पापा। अंजलि बेटा, इस नाटक में हम भी मिले हुए थे। हमने तुझे उस रात घर में इसीलिए नहीं लिया क्योंकि वो भी हम सब के प्लान का एक हिस्सा ही था।
हमारे बगैर हमारे लाडो की शादी कैसे हो जाती? चलो अब हम आ गए हैं तो शादी फिर से रिज्यूम करते हैं। इस तरह अंत में सब कुछ ठीक हो जाता है और अंजलि और नैतिक की शादी हो जाती है और वो दोनों अपना जीवन हंसी खुशी अपने परिवार संग रहकर गुजारते हैं।